हेलो स्टूडेंट्स, एनसीईआरटी में जो पेज नंबर 156 है उसकी जो प्रमेय है 7.6, हमें इसको समझना है कि ये प्रमेय क्या कहती है। इस प्रमेय के अनुसार यदि किसी त्रिभुज की दो भुजाएं असमान हो तो लंबी भुजा के सामने का सम्मुख कोण बड़ा होता है। इसका क्या मतलब है, इसको समझाने के लिए मैं एक यहाँ पर त्रिभुज बनाता हूँ और कुछ मैंने इस तरीके से बना लिया ये त्रिभुज। इस त्रिभुज का नाम है ए बी सी और इस त्रिभुज में सभी भुजाएं आपको दिखाई दे रही होंगी, पर हमारा यहाँ पर मेन उद्देश्य सिर्फ दो भुजाओं को लेने का है, एक ए बी भुजा और एक ए सी भुजा। आपको ये दिख ही रहा होगा कि दोनों भुजा में से कौन सी भुजा सबसे बड़ी है। तो ये जो ए सी भुजा है ये ए बी भुजा से लंबी है, तो हम कहते हैं कि ए सी भुजा लंबी है ए बी भुजा से। ठीक है, ये मैंने डायग्राम ही कुछ इस तरीके से बनाया ताकि आपको समझ में आ जाए। तो ए बी ए सी भुजा आपको ए बी भुजा से लंबी दिखाई दे रही होगी। तो जो सेवन सिक्स पॉइंट सिक्स का जो प्रमेय है वो ये कहता है कि आपके पास जो लंबी भुजा है, यहाँ के केस में कौन है, ए सी, तो इसका जो सम्मुख कोण होगा, तो ए सी जो लंबी भुजा है उसका सम्मुख कोण कौन है, एंगल बी। ठीक हो गया। और ए बी जो छोटी भुजा है इसका सम्मुख कोण कौन सा है, एंगल सी। तो प्रश्न के ये इस प्रमेय के अनुसार जो लंबी भुजा है उसके सामने का जो कोण है वो बड़ा होगा छोटी भुजा के सम्मुख कोण से। इसका मतलब हो गया ये बड़ी भुजा है तो इसके सामने का कोण बड़ा होगा, ये छोटी भुजा है इसके सामने का कोण क्या होगा, छोटा होगा। तो इस प्रमेय में बच्चों ये चीज बताई थी। हम इसको एक और तरीके से देख सकते हैं। मैं एक और यहाँ पर दिखा देता हूँ आपको। जैसे ये बनाया मैंने एक समकोण त्रिभुज, नाम इसका ए बी सी। यहाँ पर आप देखो इन दोनों भुजाओं में से कौन सी भुजा लंबी है, तो आपको दिख रहा होगा कि ये जो ए सी भुजा है ये लंबी है और ए बी भुजा क्या है बच्चों, छोटी है। तो प्रमेय के अनुसार लंबी भुजा का जो सम्मुख कोण होता है, यहाँ के केस में ए सी भुजा का सम्मुख कोण कौन सा है, बी, और ये जो छोटी भुजा है ए बी, इसका सम्मुख कोण कौन सा है, एंगल सी। तो एंगल बी जो है वो एंगल सी से बड़ा होगा, क्योंकि एंगल बी लंबी भुजा का सम्मुख कोण है और एंगल सी छोटी भुजा का सम्मुख कोण है। तो इस तरीके से बच्चों इस प्रमेय को मैंने यहाँ पर समझा दिया। आई होप कि आपको ये प्रमेय समझ में आया होगा। Thanks for watching.